Hello everyone, this is Nitasha Chaturvedi. और आपको, आप लोग मुझे कमेंट कर रहे थे कि मैम आपने बाइनरी का कोड गलत लिखा है, गलत लिखा है इस चैप्टर में, इस क्वेश्चन में आपने बाइनरी का कोड गलत लिखा है। Hello everyone, this is Nitasha Chaturvedi. और जैसा कि आप सभी लोग मुझे कमेंट सेक्शन में बोल रहे थे कि मैम आपने यहाँ पे बाइनरी का कोड गलत लिखा है, आपने गलत बताया, बार बार कमेंट कर रहे थे। I know मुझसे गलती हो गई है, आप लोग उससे करेक्ट कर लीजिए, मैं उसको करेक्ट कर लेती हूँ। आप लोगों ने मुझे सही बताया है, नो don't worry, कोई बात नहीं, आप मुझे ऐसे बता सकते हैं। जैसे कि इसका हमें आउटपुट निकालना था, तो फर्स्टली वन का हमारा जो कोड होता है बाइनरी में that is zero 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 one, और हमें क्या करना है, शिफ्ट ऑपरेटर का यूज़ करना है। तो यहाँ पर पहले वन हमारा इधर शिफ्ट होगा, तो यहाँ पे zero zero one and then zero again, क्योंकि दो बार शिफ्ट करना है। अगेन हमारा वन यहाँ शिफ्ट होगा तो क्या हो जाएगा, ज़ीरो वन डबल ज़ीरो, और ये हमारा किसका कोड होता है, फोर का। सो, हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा, फोर। और लास्ट क्लास में मैंने गलती से जो फोर का, मैंने इधर वन को एज it is one लिख दिया था, तो यहाँ मैंने फिर बोल दिया था zero one one zero zero one one is four का कोड होता है, लेकिन फोर का कोड होता है वन ज़ीरो ज़ीरो। बेसिकली हमें शिफ्ट में क्या करना होता है, जैसे जो भी हमें वैल्यू दी है वो हम लिख देते हैं एज it is चार डिजिट की फॉर्म में। उसके बाद जितने भी हमें शिफ्ट करना होता है, जैसे कि वन का कोड होता है ज़ीरो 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 वन, ठीक है। उसके बाद अगर टू का कोड हो तो zero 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 one zero, three का कोड हो तो zero zero one one, four का कोड हो तो ज़ीरो वन ज़ीरो ज़ीरो। ऐसे हम इनके कोड लिख देते हैं बाइनरी की फॉर्म में। अब हमसे यहाँ पे किसकी बात कर रहा है, वन की बात, तो वन का कोड क्या है, ज़ीरो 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 वन। कितने शिफ्ट करने हैं, दो, तो पहला वाला वन इधर आ जाएगा, दूसरी बार वन हमारा इधर आ जाएगा। अब हमारा वन किस प्लेस पे है, इस प्लेस पे, तो वन इस प्लेस पे, बाकी सारे ज़ीरो, ठीक है। अब ये कोड किसका होता है, ये होता है फोर का। क्लियर। तो इस तरीके से हम करते हैं। और लास्ट क्लास में मैंने गलती से आंसर सही बताया था, लेकिन मैंने गलती से इसका कोड गलती से गलत लिख दिया था, उसके लिए मैं एक्सट्रीमली सॉरी, आप लोग करेक्ट कर लें। आंसर मैंने सही बताया था, आंसर फोर ही है, तो बस मैंने लिखते में यहाँ पर जल्दी से गलती कर दी थी, तो आप लोग उसको सही कर सकते हैं। आगे क्वेश्चंस देखते हैं। देखो हमारे क्वेश्चन दस कंप्लीट हो गए थे, इलेवन क्वेश्चन देखते हैं।
और इलेवन क्वेश्चन हमारा है। और भाई जो लोग बोल रहे थे मैम न्यू क्वेश्चन दो, मैंने क्वेश्चंस देख, देखो कुछ लोग बोल रहे हैं मैम बेसिक से कराओ, कुछ लोग कह रहे हैं न्यू क्वेश्चंस दो। मैं क्वेश्चंस भी तो मुझे भी, मैं भी तो भाई नेट इंटरनेट से बुक्स से इधर उधर से निकालूंगी ना, मैं क्वेश्चन सिस्टम खुद कैसे बनाऊँ। तो अभी मैं क्या है ना इसमें कोशिश करती हूँ बेसिक से एडवांस तक डालने की कोशिश करूँ, जिससे सबके लिए समझ में आए। अगर आपको कोई चीज़ आती है तो आप स्किप कर सकते हो और नहीं आती तो आप उसको पढ़ सकते हो। अब बोल रहा है following is a Python tuple. तो इसमें पाइथन का जो टपल होता है, बेसिकली जो टपल को हम रिप्रेजेंट करते हैं वो राउंड ब्रैकेट्स में करते हैं, ठीक है। अगर डिक्शनरी की बात की जाए तो डिक्शनरी को हम इस तरीके से करते हैं। लिस्ट की बात की जाए तो लिस्ट को हम एंगुलर ऐसे लार्ज ब्रैकेट्स में नोट करते हैं। अगर ये हमारी बेसिकली डिक्शनरी दी है, डिक्शनरी को हम ऐसे एंगुलर ब्रैकेट में डिनोट करते हैं और हमारे टपल को हम राउंड ब्रैकेट में डिनोट करते हैं। तो इनमें से राउंड ब्रैकेट में क्या है, वन टू थ्री, तो डी ऑप्शन is correct. अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है is Python is case sensitive when dealing with the identifiers. Python क्या केस सेंसिटिव है जब वो आइडेंटिफायर से डील करती है? बिल्कुल सही बात है। इसका मतलब क्या है, जो पाइथन होती है वो हमारी केस सेंसिटिव होती है जब वो किससे डील करती है, जब वो आइडेंटिफायर की बात हो। यही बात अगर कीवर्ड की हो जाए तो कीवर्ड के टाइम पे पाइथन केस सेंसिटिव लैंग्वेज नहीं होती है, क्योंकि कीवर्ड हमें जैसे भी दिए हैं वैसे ही हम यूज़ करते हैं। जैसे कि ट्रू अगर हमें ऐसे दिया है तो हम ऐसे यूज़ करते हैं। प्रिंट अगर हमें स्मॉल में दिया है तो प्रिंट हम ऐसे यूज़ कर सकते हैं। फॉल्स हमें ऐसे दिया है तो फॉल्स को हमें ऐसे ही यूज़ करना है। तो जो कीवर्ड अगर हमारी बात देखो ध्यान रखना, बहुत सारे लोग कंफ्यूज इस वजह से होते हैं, वो बोलते हैं पाइथन, और बहुत सारी जगह भी लिखा हुआ है पाइथन एक केस सेंसिटिव लैंग्वेज है, लेकिन आपको ये याद रखना है बात किसकी हो रही है, बात आइडेंटिफायर की हो रही है या कीवर्ड की हो रही है। आप ये याद रखना अगर आइडेंटिफायर की बात हो तो पाइथन एक केस सेंसिटिव लैंग्वेज है, Python is dealing with case sensitive language, सही बात है। लेकिन यह अगर यही बात हमारी किसकी हो जाए भाई, कीवर्ड की बात हो जाए तो पाइथन उस समय केस सेंसिटिव लैंग्वेज नहीं है। केस सेंसिटिव का मतलब होता है स्मॉल कैपिटल। अगर कोई वर्ड मैंने बोला, जैसे ये एग्जाम्पल के तौर पर मैंने बोला Easy Learning 247, तो यहाँ पे मैं कैपिटल और स्मॉल दोनों लेटर्स यूज़ कर रही हूँ, तो यानी यहाँ पर ये केस सेंसिटिव लैंग्वेज हुई, मतलब नहीं हुई। केस सेंसिटिव का मतलब होता है जहाँ हम कैपिटल की जगह जिस जगह जो भी दिया हुआ था, मतलब अगर ट्रू की जगह ट्रू दिया है, फॉल्स की जगह फॉल्स दिया है, एज it is use करें। समझ में आया? तो बेसिकली जब आइडेंटिफायर की बात हो तो वो केस सेंसिटिव नहीं है, जब कीवर्ड की बात, जब आइडेंटिफायर की बात हो तो वो केस सेंसिटिव लैंग्वेज है, ट्रू है। आइडेंटिफायर यानी केस सेंसिटिव है, कीवर्ड यानी केस सेंसिटिव नहीं है। इतना लिख लो, इतना याद कर लो, कंफ्यूज नहीं होना है। अगली बात, which of the following function can help us to find the version of Python that we are currently working on? तो वही कौन सा हमारा वर्जन होता है, इस वर्जन के लिए हम लोग जो यूज़ करते हैं, हमें अपना जब भी वर्जन देखना हो कि अभी हम प्रेजेंटली कौन सी पाइथन यूज़ करते हैं, that is S Y S version, system version dot version. अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 14। इसमें क्या बोल रहा है, इसमें बोल रहा है हम लोगों को क्या निकालना है भाई, मिनी, मिनिमम के लिए, then maximum, false, minus three, minus four, two comma seven. अब हमें निकालना है इसका आउटपुट, ठीक है। अब एक बात याद रखिए कि जब हम फॉल्स, माइनस थ्री और माइनस फोर की बात करेंगे तो देखो पहले सबसे पहले पैरेंथेसिस यूज होते हैं, तो फॉल्स का मतलब होता है ज़ीरो और माइनस थ्री और माइनस फोर, तो ज़ीरो, माइनस थ्री और माइनस फोर में से सबसे ज़्यादा मैक्सिमम क्या है, ज़ीरो ही तो है। अगर मैं बात करूं ज़ीरो, माइनस थ्री, माइनस फोर, मतलब फॉल्स का मतलब ज़ीरो, तो ज़ीरो, माइनस थ्री, माइनस फोर में से मैक्सिमम वैल्यू क्या है, ज़ीरो, हाँ या ना। अब हमारी क्या बात होगी, ज़ीरो कॉमा टू कॉमा सेवन, ये सॉल्व, ये ब्रैकेट सॉल्व हो गया ना, मैक्सिमम ये चीज़ सॉल्व हो गई। अब ज़ीरो टू कॉमा सेवन और बाहर फंक्शन क्या लगा है, मिनिमम, तो यहाँ पर मिनिमम वैल्यू इनमें से कौन सी हो गई, मिनिमम वैल्यू ज़ीरो टू और सेवन में से क्या हो गई, ज़ीरो। और ज़ीरो जो वैल्यू होती है क्या वो ट्रू होती है, फॉल्स, एज अ फॉल्स की तरह कंसीडर होती है। तो इसका आंसर क्या आना चाहिए, फॉल्स, ऑप्शन नंबर डी। अगली बात देखो, what will be the output of the following function, तो हमें इसका आउटपुट बताना है फॉलोइंग फंक्शन का। तो देखो हमें आउट, यहाँ पे क्या है, लेन फंक्शन यूज हो रहा है। लेन का मतलब लेंथ के लिए यूज किया जाता है, लेंथ के लिए क्या यूज किया जाता है, शॉर्ट में लेन। ये लेंथ फंक्शन लेंथ के लिए यूज किया जा सकता है। तो हम इसकी लेंथ देखो, ये एक स्ट्रिंग है, एक ज़ीरो वन टू और थ्री, तो यहाँ पे टोटल लेंथ कितनी हो गई, एक दो तीन चार, तो आंसर चार। एड्रेसिंग कैसे करते हैं, ज़ीरो वन टू थ्री, और लेंथ कैसे काउंट करते हैं, वन टू थ्री फोर, तो हमारा ऑप्शन क्या हो गया, फोर। क्लियर। अगला, what will be the output of the following Python code, इसका आउटपुट बताना है। देखो हमें ये बोल रहा है कि जो ए बी सी डी है फॉर आई, मतलब ज़ीरो से चलेगा, ए और एक्स क्या है प्रिंट कर दे इसे अपर केस में। तो भाई देखो ये जो ए बी सी डी है, अगर इसे अपर केस में पहले आई मतलब ज़ीरो एड्रेस, ये ज़ीरो वन टू थ्री, तो ये जितने हैं सबको वो ए बी सी डी, तो सबको किसमें कर दे, कैपिटल अपर केस में, यानी पहले ये लोअर केस में है ना, इसे अपर केस में कन्वर्ट कर दे, तो ऑप्शन नंबर डी हमारा करेक्ट हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन बोल रहा है what is the order of name spaces in the Python looks for an identifier. जब आइडेंटिफायर की बात की जा रही है तो आइडेंटिफायर में क्या है, बोल रहा है कि इसका करेक्ट आंसर बताना है कि जो नेम स्पेसेस होते हैं आइडेंटिफायर में उसका हमें करेक्ट आंसर बताना है। देखो Python first search the built in name space, then the global name space and then finally the local name space. Basically आप लोग याद रखिएगा जो पाइथन होता है, पाइथन में सबसे पहले पाइथन सर्च करता है हमारे लोकल नेम स्पेसेस को, नेम स्पेस को, देन पाइथन सर्च करता है ग्लोबल नेम स्पेसेस को, उसके बाद पाइथन सर्च करता है हमारे finally built in name space को। मतलब जो पहले हमने लोकल वैल्यू दी असाइन करी है वो, फिर global and then built in जो ऑलरेडी बिल्ट है। तो इसका ऑप्शन कहाँ मिल रहा है, देखो लोकल, लोकल फर्स्ट हमारे local name space, local name space नहीं, तो ऑप्शन नंबर देखो सी में इधर local name spaces, then global name spaces and then finally built in name spaces. Python का जो आइडेंटिफायर होता है याद रखना सबसे पहले लोकल, ठीक है। देखो याद करने का तरीका, जो पाइथन का आइडेंटिफायर होता है वो सर्च करता है लोकल, ग्लोबल और built, built in name spaces. Name spaces कैसे सर्च करता है, local, global, built in name space को याद करने का तरीका क्या है, एल जी बी। देखो भाई जो एल जी होती है ना, एल जी कंपनी सब जानते हो, और एल जी का बी, एल जी का बी ग्रेड, ठीक है, एल जी बी ग्रेड की एल जी, और किसके लिए, आइडेंटिफायर के लिए, L G B in, L G B identifier किसके लिए, ये मैं इसलिए बता रही हूँ भाई, याद तो डायरेक्ट भी हो सकता है, लेकिन बस मैं आपके दिमाग में फीड करना चाह रही हूँ कि ये इस तरीके से भी आप कर सकते हो जिनको नहीं समझ पाए। अब देखो अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 18। क्वेश्चन नंबर 18 में बोल रहा है मैं आउटपुट फाइंड करना है फॉर आई इन 1 2 3 4, और ये हमारे लिस्ट, ये बेसिकली हमारी लिस्ट दी है, इसमें इन वाले कॉलम जब का जब भी मतलब आए तो उसका मतलब वो अपोजिट डायरेक्शन से चलना, मतलब आप उतने छोड़ के अपोजिट डायरेक्शन से चलने का मतलब। अब यहाँ पे ये माइनस वन से दे रहा है, तो माइनस वन से हमारी जो स्टार्टिंग पहले अगर नॉर्मली यहाँ पे 1 होता तो हमारी जो एड्रेसिंग स्टार्ट होती वो 0 1 2 3 4 ऐसे करके होती, 1 2 3 4 है ना। तो अगर हमारा ये माइनस नहीं होता तो हमारी जो, अ, लिस्टिंग की जो एड्रेसिंग होती है वो स्टार्ट होती 0 1 2 3 इस तरीके से डैश। लेकिन यहाँ पे माइनस वन दिया है, तो अब हमारी माइनस वन जब भी दिया हो, हमें माइनस में दिया हो, तो वहाँ से हमारी कोडिंग अपोजिट डायरेक्शन में स्टार्ट हो जाती है एड्रेसिंग। यानी हम लोग इंडेक्स एड्रेसिंग यहाँ से स्टार्ट करेंगे। फोर, फोर हमारी एड्रेसिंग क्या है, minus one, then minus two and then minus three and then minus four. Clear. तो अब इसको हम अपोजिट डायरेक्शन में, अब क्योंकि ये बोल रहा है कि इसको हमारे प्रिंट करना है आई को। तो सबसे पहले आई में क्या जाएगा, ये जीरो नंबर की, ये माइनस वन वाली एड्रेसिंग, तो सबसे पहले आएगा फोर, फिर three, then two, then one. तो हमारा option number A is correct. Clear? What is the output of the following Python? So देखिए अब बात आती है कैपिटलाइज। तो कैपिटलाइज हमारा फंक्शन क्या करता है कि जो फर्स्ट वाला लेटर है स्ट्रिंग का उसको कैपिटल में कन्वर्ट कर देता है, बाकी सबको लोअर में एज इट इज। अगर जो लोअर में है वो तो लोअर में ही रहेगा और जो कैपिटल में है वो भी लोअर में हो जाएगा। यानी कैपिटलाइज क्या करता है, जो फर्स्ट लेटर होता है पूरी स्ट्रिंग का उसको किसमें कन्वर्ट कर देता है, उसको कैपिटल में कन्वर्ट कर देता है, बाकी सबको लोअर में कन्वर्ट कर देता है। ये मतलब होता है कैपिटलाइज का। क्लियर? अगला क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी देखते हैं। डेफ फू, बेसिकली यहाँ पे हमने अब कुछ आप लोग सर्च करते होंगे फू का मतलब, लेकिन जो मैंने सर्च किया और जो मुझे पता है भाई यहाँ पे आप कोई भी दे सकते हैं, मैंने डेफिनेशन ए भी दे सकती हूँ, कुछ भी दे सकती हूँ यहाँ पे। तो ये फू दिया हुआ है, ये नेम है जस्ट, इसको किसी और तरीके से ट्रीट ना करें। ट्राई डॉट रिटर्न, अब यहाँ पे अगर आप कुछ और भी लिख देंगे तब भी आपकी वैल्यू पास होगी। Try return one, finally return two and then k foo print k. Basically जो देखो अब यहाँ पे हमने डेफिनेशन दी है फू नाम से, उसमें क्या है कि जो ट्राई फंक्शन लगाया उसमें रिटर्न हमारी वन करे, ठीक है। अभी हमारी रिटर्न सबसे पहले यहाँ पे वन करा, लेकिन अब हमारी फाइनली, क्योंकि हमारा जो भी फाइनली होती है, एक क्या बात याद रखना कि जो फाइनली ब्लॉक होता है हमारा, फाइनली ब्लॉक, फाइनली ब्लॉक ये क्या करता है, ये एग्जीक्यूट करता है। किसको एग्जीक्यूट करता है, हम एग्जीक्यूट करता है जो वैल्यू फाइनली में लिखी है, यानी ये उन, उसी वैल्यू को पास कराएगा, उसी को यहाँ पे ये प्रिंट कराएगा। यहाँ पर ये टू आ जाएगा, देन प्रिंट टू हो जाएगा, चाहे इधर वन हो या कुछ भी हो, चाहे इवन डेट ये टू प्रिंट कराएगा, ठीक है। इवन इवन डेट जब रिटर्न है, जबकि यहाँ पे रिटर्न लगा है तो रिटर्न से वैल्यू हमारी वापस से लौट जानी चाहिए, लेकिन स्टिल जो फाइनली है उसकी वजह से यहाँ पे क्या एग्जीक्यूट होगा, ये पूरी तरह एग्जीक्यूट हो जाएगा और हमें हमें क्या मिल जाएगा, दो। कहने का मतलब ये जो फाइनली ब्लॉक होता है, finally block is executed even there is a return statement in the try block. इस ब्लॉक में चाहे कोई भी स्टेटमेंट लिखी है, लेकिन अगर फाइनली लगा है तो फाइनली में जो भी वैल्यू है वही आंसर आएगा, वही हमारा एग्जीक्यूट होगा, वही हमारा पास होगा। तो ऑप्शन नंबर सी में टू दिखा है तो यही हमारा आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन की तरफ चलते हैं। So let's have a move. Question number twenty one, the process of pickling in a Python includes.
क्या आएगा इसका answer? Conversion of Python object hierarchically into the byte stream, सही बात है। अगला देख लेते हैं फिर भी, conversion of database into a list, नहीं, डेटाबेस को लिस्ट में कन्वर्ट नहीं करता। अगला देखते हैं, conversion of byte stream into the Python object hierarchically, नहीं। Conversion of list into the database, ये भी बात गलत है। बेसिकली जो पिकलिंग होता है वो क्या करता है, हमारे जो ऑब्जेक्ट्स होते हैं उनको बाइट में कन्वर्ट कर देता है, ठीक है, ऑब्जेक्ट्स को बाइट में कन्वर्ट कर देता है, ठीक है, क्लियर हुआ। तो ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 22, 0, 1 बोल रहा है आगे कि जो प्रिंट कराना है join list map string X, और ये सब आपको दिख रहा होगा, समझ में नहीं आ रहा होगा, काफ़ी बड़ा सा है। अब इसमें क्या है, देखो भैया, जो हमारी लिस्ट है यहाँ पे, तो वो क्या करेगा, जो 0 और 1 है वो हमारा इधर एक्स में पास हो जाएगा 0 1। अब क्योंकि यहाँ पे लिस्ट है और हमारा जॉइन स्टेटमेंट है, तो ये क्या करेगा, उसको एज अ टपल की तरह ट्रीट करेगा और हमको एक टपल पास करा देगा। और हम सबको पता है टपल को हम किसमें लिखते हैं, स्मॉल राउंड ब्रैकेट में। राउंड ब्रैकेट बोल लो, स्मॉल ब्रैकेट बोल लो, तो हम टपल में। अब देखो यहाँ पे हमारा ये तो आंसर हो नहीं सकता, ये भी कभी-कभी ऑप्शन से भी चला करो, ये भी आंसर नहीं हो सकता। अब हमारा या तो ये आंसर हो सकता है या ये आंसर हो सकता है, बिकॉज ये पूरा का पूरा ऐसा स्ट्रिंग हमें यहाँ पे पास करा देगा 0, 1, लेकिन ये लिखा किसमें जाएगा, 0 0, 1, और ये लिखा किसमें जाएगा, एज अ टपल की फॉर्म में। तो यहाँ पर हमें एज अ टपल की फॉर्म में, टपल मतलब राउंड ब्रैकेट, तो ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं, what is the output of math pow 3 की पावर 2। तो ये मैथ पाव है, मैथ डॉट पाव, बेसिकली जो पाव फंक्शन होता है, मैथ पाव फंक्शन होता है, वो क्या करता है, वो हमारे हमें रिटर्न करता है floating point number, floating point number करता है। बेसिकली जो मैथ पाव है थ्री, यहाँ पर मैथ पाव क्या करेगा, बेसिकली इसको यूज़ करते हैं, जैसे ये यूज़ कर रहा है एज अ पावर की तरह, तो 3 की पावर 2 का मतलब हो गया 9, और हमको ये एज अ फ्लोटिंग पॉइंट की तरह रिटर्न करेगा, तो 9.0 इसका राइट आंसर होगा, ऑप्शन नंबर ए। क्लियर हुआ? तो मैथ पाव क्या करता है, मैथ डॉट पाव। अब इसको आप कोई भी प्रोनाउंस कर सकते हैं, पी ओ डब्ल्यू बोल सकते हैं, मेरे को इसको पाव बोलना अच्छा लगता है तो मैं पाव बोलूँगी, आप चाहो तो कुछ भी बोल सकते हो, पी ओ डब्ल्यू बोलते हैं, मैं इसको पाव प्रोनाउंस करती हूँ, आप लोग क्या करते हैं बताइएगा कमेंट सेक्शन में, मुझे नहीं पता, मैं इसको पाव प्रोनाउंस करती हूँ पर्सनली, मुझे इतना पता है। मैथ डॉट पाव का मतलब होता है कि ये हमें फ्लोटिंग पॉइंट में जो भी हमारा आउटपुट आ रहा है, जो हमारी पावर है, पहले थ्री की पावर टू हो जाएगा। अगर फॉर एग्जांपल यहाँ पर होता है फाइव कॉमा टू तो इसका मतलब हो जाता है ट्वेंटी फाइव पॉइंट ज़ीरो, यानी जो भी हमारी पावर होती है उसको ये फ्लोटिंग पॉइंट यानी डेसिमल की फॉर्म में हमारा आंसर देता है। Is it clear? अगर यहाँ पे होता सपोज सेवन कॉमा थ्री, अब क्या होता आंसर? कमेंट सेक्शन में बताइएगा। चलो, what is the output of the following Python code? अब हमें पाइथन कोड का आउटपुट बताना है। क्या होगा भाई इसका आउटपुट? देखो, हमें प्रिंट कराना है हेलो को, तो हेलो प्रिंट हो जाएगा भाई, सही बात है। अब देखो यहाँ पे हमने वैल्यू पास कराई है कि जो ठीक हमारी ये फर्स्ट वाली वैल्यू है, इसमें हमारा जो ज़ीरो है, ज़ीरो नंबर का एड्रेस पास हो जाए और इसमें हमारा वन नंबर का एड्रेस पास हो जाए, और जो फॉर्मेट है मतलब हमारा जो ये फॉर्मेट दिया है, यानी इसमें हमारी फर्स्ट वाली वैल्यू पास हो जाएगी, इसमें हमारी सेकंड वाली वैल्यू पास हो जाएगी। तो मैंने अभी जस्ट बोला था जैसे फू और फू हमारा पास हो जाएगा इधर और बिन हमारा पास हो जाएगा इधर, ठीक है। तो हमारा जो आउटपुट आएगा वो आएगा हेलो। देखो ये एज इट इज हेलो आएगा हमारा, हेलो। अब इसमें हमारी क्या वैल्यू पास हो जाएगी, फॉर्मेट फू, तो फू। उसके बाद हमारा क्या लिखा है, एंड, और उसके बाद हमारी इसमें वन में क्या पास हो जाएगी, बिन। तो आंसर क्या आ जाएगा, हेलो फू एंड बिन, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, question number twenty five, which of the following is the features of Python doc string. Python doc string का जो फीचर्स है वही वो फीचर क्या है, पढ़ते हैं। चलो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव है ये। In Python all function should have doc string. क्या पाइथन में सारे फंक्शन डॉक स्ट्रिंग होते हैं? नहीं होते, बिल्कुल नहीं होते। उसके बाद doc strings are doc string be accessed by the doc attribute one objects, ठीक है। क्या ये ऑप्शन सही है? नहीं, बिल्कुल गलत है कि ये जो एक्सेस होते हैं वो इसके द्वारा होते हैं, ये तो बिल्कुल गलत हो गया। It provides a convenient way of associating document with the Python module, function, classes and method. ये बिल्कुल सही बात है, जो हमारा डॉक स्ट्रिंग होता है ये हमें कन्वीनियंट मेथड प्रोवाइड करता है मॉड्यूल के लिए, फंक्शन के लिए, क्लासेस के लिए, मेथड के लिए, इन सभी के लिए। तो ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, question number twenty six, following code Python code बताना है। भाई ये दिया हुआ है हमें, अब इसमें ए इन जेड, अब प्रॉब अब हमें निकालना क्या है, आउटपुट। तो क्या करेंगे भाई, देखो ये बोल रहा है कि क्या ए इस जेड नाम के सेट में है? है। अगर है तो ट्रू, नहीं है तो फॉल्स, और अगर आपको लग रहा है कुछ भी नहीं समझ में आ रहा तो एरर है भाई। तो इसमें क्या ए इस वाली स्ट्रिंग में है? है, तो ऑप्शन बी ट्रू। अगला क्वेश्चन देखते हैं, question number 27, what will the output of the following Python program. तो definition add item list param list param plus one. अब माई लिस्ट ये दिया है, ऐड आइटम माई लिस्ट और प्रिंट लेंथ माई लिस्ट, ठीक है। देखो बेसिकली इसमें क्या है कि जो लिस्ट आइटम है उसमें हमने एक एड्रेस को स्टोर किया। अब हमें क्या बोल रहा है, ऐड आइटम। सबसे पहले देखो इसमें वन टू थ्री फोर, अब इसमें जो हमारी जो, अ, वन है वो हमारा क्या हो जाएगा, एक्सटेंड, ठीक है। अब देखो हमारा यहाँ पर ये आ गया है ऐड आइटम, हमने आइटम को ऐड कर लिया माई लिस्ट में, अपनी लिस्ट में जो लिस्ट क्या है ये है, इसमें हमने आइटम वन को ऐड कर लिया, तो वन को ऐड कर लिया। अब इसमें बोल रहा है कि लेंथ ऑफ माई लिस्ट, तो अब हमारी लिस्ट होगी वन टू थ्री फोर और वन। अब हमारी इसकी जो लेंथ है वो पूछ रहा है, तो लेंथ कितनी है वन टू थ्री फोर फाइव, तो लेंथ कितनी है five. Clear, option number A इसका करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 28 की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 28 बोल रहा है x is equals to A B C D for I in range length x, print कराना है हमें आई को। तो भाई देखो, तो आई इन रेंज है, अब हमें प्रिंट कराना है, तो भाई क्या प्रिंट होगा देखो, देखो एक सेकेंड, हम्म, अ, सबसे पहले हमारी ए बी सी डी में हमें लेंथ प्रिंट करानी है। ए बी सी डी में हमें आई फॉर आई ज़ीरो से चलेगा, ज़ीरो वन टू थ्री, ठीक है। तो अब हमें क्या प्रिंट कराना है, रेंज पर, रेंज करानी है लेंथ की। तो हमारी लेंथ की रेंज क्या है भाई, फोर तक लेंथ है, और उसकी जो रेंज क्या है वो ज़ीरो से थ्री तक है, तो हमारा ज़ीरो वन टू थ्री, तो यही हमारा option number D correct answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 29 की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 29 बोल रहा है कि हमारा जो आई है उसकी वैल्यू ज़ीरो है initially while I is less than five, तो आई की वैल्यू हमारी फाइव से लेस देन होनी चाहिए पहली बार, ठीक है। तो यानी आई की वैल्यू ज़ीरो हो सकती है, वन हो सकती है, टू हो सकती है, थ्री हो सकती है और फोर हो सकती है। ये बात क्लियर हुई। अब बोल रहा है प्रिंट, हमें आई को प्रिंट करना है पहले, तो सबसे पहले आई हमारा ज़ीरो प्रिंट हो जाएगा, पहली चीज़। दूसरा अब बोल रहा है कि अगर आई हमारा प्रिंट हो गया, अब एक वैल्यू इनिशियलाइज इंक्रीज होगी, वन वैल्यू इंक्रीज होगी, तो अब आई की वैल्यू क्या हो जाएगी वन। जब आई की वैल्यू वन हो जाएगी तो ये बोलेगा क्या आई इसके इक्वल है, नहीं है, तो नहीं है तो अगर होता तो ब्रेक कर देता, अगर नहीं है तो वन को प्रिंट करा देगा।
अब वापस से आई की वैल्यू एक इंक्रीज हो जाएगी तो अब आई की वैल्यू क्या हो जाएगी? टू। अब जब आई की वैल्यू टू हो जाएगी तो प्रिंट आई, तो आई को अब प्रिंट करा देगा टू को। तो अब क्या टू थ्री के बराबर है? नहीं है। तो अब एक वैल्यू फिर इंक्रीज हो जाएगी थ्री, तो अब क्या थ्री थ्री के बराबर है? है। जब है तो ब्रेक कंडीशन हो जाएगी, इसके बाद कुछ भी प्रिंट नहीं हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा। कुछ लोग क्या करेंगे कि बोलेंगे कि भाई आई की वैल्यू तो फाइव तक है तो हमारी zero one two three four होना चाहिए, यहाँ पे तो कोई ऑप्शन नहीं है, इसका मतलब ये एरर है, या फिर नन ऑफ the above करके आएंगे। कुछ सोचेंगे कि यहाँ पर आई की, क्योंकि ब्रेक, मतलब वो ब्रेक को नहीं देखेंगे, वो आई की वैल्यू जीरो वन टू थ्री तक चला देंगे या ऐसा कुछ लिख देंगे। बेसिकली यहाँ तक इसको ये चलेगा, और क्योंकि ये थ्री बराबर जैसे, जैसे ही थ्री बराबर थ्री हो जाएगा, जैसे ही थ्री बराबर थ्री हो जाएगा तो ब्रेक हो जाएगी और हमारा जो भी प्रिंटर प्रिंट है वो फाइनल जीरो वन टू प्रिंट हो जाएगा। Is it okay? अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी। लिस्ट वन की वैल्यू हमें ये दी है वन थ्री, लिस्ट टू देखो लिस्ट वन की वैल्यू वन थ्री है, लिस्ट टू बराबर लिस्ट वन, तो लिस्ट वन क्या है वन और थ्री। क्लियर? अगला लिस्ट वन ऐसे किया करो, लिस्ट वन की वैल्यू इतनी दी है, लिस्ट टू ये है, ये, तो हमारे आउटपुट तो ऐसे आ जाएंगे। इसके आउटपुट वाले क्वेश्चन सिंपल होते हैं प्रोग्रामिंग में, हाँ कोड बनाना है तो थोड़ा सोचना पड़ता है, पर आउटपुट वाले क्वेश्चन तो बहुत सिंपल होते हैं। आप बस ऐसे दिमाग में भरते जाइए, एक एक स्टेप्स देखिए, पहले ये, फिर इसकी वैल्यू इसमें आ जाएगी तो ये वन थ्री हो जाएगा। अब लिस्ट वन जिसको पाइथन नहीं भी आती है वो भी आउटपुट वाले क्वेश्चन तो सही कर सकते हैं अगर वो इस तरीके से करेंगे तो। अब लिस्ट वन में हमें जीरो, लिस्ट वन में क्या करना है, बेसिकली देखो हमें लिस्ट वन में क्या करना है, फोर को रखना है जीरो एड्रेसिंग में, मतलब ये हमारी जो एड्रेसिंग है वो जीरो वन टू मैंने ऐसे बताया था एड्रेसिंग काउंट करना। अब ये बोल रहा है लिस्ट वन में हमें जीरो को जीरो वाले एड्रेस में, जीरो वाले एड्रेस में वन की जगह क्या करना है फोर, तो अब हमारा क्या हो जाएगा फोर कॉमा थ्री, यही हमारी एड्रेसिंग होगी। अब लिस्ट वन बराबर क्योंकि लिस्ट टू है तो अब हमारी जो नई एड्रेस नई वाली लिस्ट होगी वो फोर कॉमा थ्री हो जाएगी लिस्ट टू, और इसको हमें प्रिंट कराना है तो आंसर क्या आ जाएगा four comma three, option number C. एक और बात देखो, देखो हमारी लिस्ट वन है one comma three, list two one comma three, तो लिस्ट टू क्या हो जाएगी, क्योंकि लिस्ट वन हमारी वन कॉमा थ्री है इसीलिए लिस्ट टू भी हमारी वन कॉमा थ्री हो जाएगी। अब बोल रहा है लिस्ट वन में जो जीरो नंबर का एड्रेस है उसमें हमें वैल्यू क्या रखनी है फोर, तो यहाँ पे अब हमारी जो नई लिस्ट हो जाएगी वो क्या हो जाएगी भाई फोर कॉमा थ्री, यही हाँ या ना, हाँ। अब फोर कॉमा थ्री हमारी नई लिस्ट हो जाएगी लिस्ट वन, और लिस्ट वन लिस्ट टू बराबर लिस्ट वन, तो लिस्ट टू भी तो हमारी अब फोर कॉमा थ्री हो जाएगी, हाँ या ना, हाँ। अब प्रिंट क्या कराना है लिस्ट टू, तो लिस्ट टू में क्या प्रिंट हो जाएगा फोर कॉमा थ्री, तो four comma three is the right answer. Clear हुआ? अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी वन। लिस्ट वन में हमारा वन टू थ्री फोर है, लिस्ट टू में हमारा टू फोर फाइव सिक्स है, लिस्ट थ्री में हमारा टू सिक्स सेवन एट है। रिजल्ट हमें लिस्ट देनी है। और अब देखो एक्सटेंड का मतलब हो गया जो यहाँ पे एक्सटेंड है, एक्सटेंड और इंटेंट दो अपेंड, लेस एक्सटेंड और अपेंड दो फंक्शन होते हैं। अपेंड का मतलब होता है कि अगर मैं बोलूँ कि लिस्ट वन अपेंड लिस्ट टू है, तो यानी ये वन टू थ्री फोर और लिस्ट वन में मुझे लिस्ट टू को अपॉइंट करना है, तो लिस्ट वन में करना है ना, तो ये एज अ सिंगल फंक्शन की तरह इसमें अपेंड हो जाएगी। ये एक सिंगल फंक्शन की जगह। अगर मैं इसकी लेंथ काउंट करूँ तो एक दो तीन चार और एक पाँच, तो ये अपेंड हो गया। अगर मैं एक्सटेंड की बात करती हूँ तो एक्सटेंड में सारी वैल्यू आ जाती है, फोर टू फोर फाइव सिक्स ऐसे। तो अगर एक्सटेंड की इसकी लेंथ की बात की जाए तो कितनी हो जाएगी, आठ। समझ में आया एक्सटेंड और अपेंड में फ़र्क। ये एक्सटेंड है, ये एक्सटेंड है और ये हमारा क्या है, अपेंड। ठीक है, अब देखो रिजल्ट करना है एक्सटेंड में। If I for I in a list one, जब हमारी जो आई है, आई की वैल्यू यानी स्टार्टिंग हमारी ज़ीरो से होती है, तो जब ज़ीरो फॉर मतलब ज़ीरो एड्रेसिंग, हमारी जो फर्स्ट एड्रेसिंग यानी वन, ऐसे ज़ीरो एड्रेसिंग यानी इधर वन। अब हम कुल मिला के शॉर्ट तरीके से समझते हैं। I in list one, if I is not in list two list three, बोल रहा है एक तरह से बात ये समझो, and I not in result. Basically बात ये है, ये कहना चाह रहा है वो कि जो हमारी जो लिस्ट लिस्ट वन में वो सारी वैल्यू शो कर दो, जो लिस्ट टू और लिस्ट थ्री का जो टोटल है वो लिस्ट लिस्ट टू और लिस्ट थ्री का जो टोटल है वो लिस्ट वन में ना आए। बात समझ में आए? सिमिलरली बोल रहा है लिस्ट टू में भी वही वैल्यू शो कर दो जो लिस्ट थ्री और लिस्ट वन के टोटल में ना है, लिस्ट थ्री में भी वही वैल्यू। तो कुल मिला के हमें वो सारी वैल्यू शो करनी है। देखो लिस्ट वन में, लिस्ट वन में क्या है, वन, क्या वन टू में आ रहा है, नहीं आ रहा, थ्री में आ रहा है, नहीं आ रहा, तो वन हमारा शो हो जाएगा। ठीक है, अगला टू क्या है, इसमें आ रहा है, आ रहा है, इसमें आ रहा है, आ रहा है, तो टू हमारा शो नहीं होगा, वो यही बोल रहा है। I in list one if I not in list two and list three, I list one में शो होगा, वही वही वैल्यू शो होगी एक तरह से जो लिस्ट टू और लिस्ट थ्री में नहीं है। अब लिस्ट वन में वन है तो शो हो जाएगा, टू इन दोनों में है, है तो ये शो नहीं होगा, वही वैल्यू शो होगी। लिस्ट थ्री इन दोनों में है, नहीं है, तो लिस्ट थ्री शो हो गई, थ्री शो हो गया। फोर इन दोनों में है, इसमें नहीं है, इसमें है, लेकिन ये तो बोल रहा है कि दोनों में नहीं होना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे जब लिस्ट हमारी इसकी बात होगी तो भी वो अपोजिट यही बोलेगा। तो कुल मिला के पहली लिस्ट में से हमारा वन और थ्री आ गया।
अब दूसरी लिस्ट की बात की जाए जब, तो इसमें क्या हो रहा है, टू इनमें आ रहा है, आ रहा है, फोर इनमें आ रहा है, आ रहा है, दोनों में। फाइव क्या इस, इस वाली लिस्ट वन में और लिस्ट थ्री में है, नहीं है, तो फाइव शो हो जाएगा। सिक्स है, हाँ सिक्स इसमें है लिस्ट थ्री में। क्या लिस्ट थ्री में टू है और लिस्ट टू में और लिस्ट वन में टू नहीं है, है तो ये शो नहीं होगा। लिस्ट सिक्स में हमारा सिक्स, लिस्ट थ्री में सिक्स है और लिस्ट टू में भी सिक्स है तो शो नहीं होगा। लिस्ट थ्री में सेवन है लेकिन लिस्ट टू और लिस्ट वन में सेवन नहीं है तो सेवन शो हो जाएगा। क्या एट लिस्ट टू या लिस्ट वन में से किसी में है, नहीं है, तो एट शो हो जाएगा। तो हमारा आंसर आएगा one three five seven eight, तो one three five seven eight option number one में ही है, तो हमारा ऑप्शन नंबर वन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। थोड़ा ध्यान से पढ़ो इस क्वेश्चन को, एक बार आप भी ट्राई करो, इसका आंसर ये आएगा, आप लोग खुद भी ट्राई कर सकते हो। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, इसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, गलती से इसकी ये थर्टी टू है भाई, थर्टी थ्री लिख दिया है मैंने, आप लोग लिख लीजिएगा, इसको करेक्ट कर लीजिएगा। देखो भाई क्या बोल रहा है, which of the following ID function, ID function क्या होता है, आईडी फंक्शन हमारा every object Python does not have unique ID, हर एक ऑब्जेक्ट के यूनिक आईडी होती है, नहीं हो, नहीं होती है, होती है भाई, ऐसा भी नहीं है। In Python ID function returns the identity, identity of the object. ID function हमें आइडेंटिटी ही तो ऑब्जेक्ट की रिटर्न करता है, तो आईडी फंक्शन क्या रिटर्न करता है, आइडेंटिटी, ऑब्जेक्ट की क्या आइडेंटिटी है, आईडी फंक्शन वही तो रिटर्न करता है। तो ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ये हमारे टोटल थर्टी टू क्वेश्चन कंप्लीट हो चुके हैं अभी तक, और बाकी के क्वेश्चन भी हम कर लेंगे जल्दी ही। तो वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कर दें। ऐसे ही और वीडियो देखने के लिए जुड़े रहिए Easy Learning 247 के साथ। सो गुड इवनिंग एंड नमस्ते। बिल्कुल आपका, आपको भी टेंशन हो रही होगी केवी के एग्जाम से रिलेटेड, बट हम लोग करेंगे। अब देखो मेहनत करनी है और इसी तरीके से मैं आपकी हेल्प करती ही रहूँगी। बाकी आप लोग भी अपना पढ़ते रहिए साथ ही साथ। All the very best and have a nice day.